Hello friends, SK fashion designer में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं आपको velvet kurti की कटिंग और stitching बताने वाली हूँ। वीडियो पूरा देख लीजिएगा, प्रॉपर तरीके से बताऊंगी। और बैन लगाने का, हाफ बैन लगाऊंगी कुर्ती के गले पे, तो उसका बहुत ही अलग सा तरीका आपको बताने वाली हूँ, जो कि आपके बहुत ही काम आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी सूट सीखना चाहते हैं, सूट स्टिच करना चाहते हैं, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, वीडियो आपके बहुत ही काम आएगा। तो अभी विंटर सीजन आने वाला है, velvet fabric जो है काफ़ी चलेगा इस विंटर में। तो आप भी देख सकते हैं, आपको पूरा बताऊंगी कि किस तरह से कटिंग और करेंगे और किस तरह से हम इसकी stitching करेंगे। तो देखिए, ये वाला सूट है वेलवेट का। आज मैं आपको कुर्ती की cutting stitching बताऊंगी और अगले वीडियो में जो है आ, सलवार की cutting stitching बनाऊँ बताऊंगी, जो कि मैं गुड्डी सलवार बनाऊंगी और उसकी डिज़ाइनर पौंचा जो है हम बिल्कुल एकदम से डिज़ाइनर बनाएंगे। तो ये सलवार का फैब्रिक है, सलवार, और ये लाइनिंग है। तो हम लाइनिंग वाला बनाएंगे, अस्तर वाला पूरा इस सूट को पूरा अस्तर लगाने वाले हैं इसमें। तो पूरा बताऊंगी कितना इसमें अस्तर लगा। तो देखिए, सबसे पहले ना आपको दिखा देती हूँ, ये गला बना है और साइड में बाजू के लिए ये बॉर्डर लगा है और नीचे जो है घेरे पे बॉर्डर है। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, एक लंबाई इसको ना मैं अगले अगला पल्ला अलग काटूंगी और पिछला जो है अलग कट करूंगी। तो सबसे पहले मैं अगला वाला पीस जो है पल्ला कट कर लेती हूँ। इसकी लंबाई थोड़ी ज़्यादा है, हमें 42 चाहिए लेकिन इसकी ज़्यादा है, तो कोई बात नहीं, इसको हम जितनी हमें लंबाई चाहिए उतना कट कर लेंगे और बॉर्डर जो है उसको निकाल लेंगे, बॉर्डर हम बाद में अटैच करेंगे। तो देखिए, पहले डबल करके हमने रखना है, जितनी हमें लंबाई चाहिए ना उतना कट कर लेंगे। ये देखिए, कैमरे में थोड़ा अच्छे से आ नहीं रहा था तो मैं इसको ना सेट कर रही थी कैमरे को। ये देखिए, अब हम इसकी कटिंग करेंगे। पहले फ्रंट वाला पीस जो है हम कट कर लेंगे। तो देखिए, फोल्ड करके बराबर करके मैंने रख लिया है। अब यहाँ से तीरा रखेंगे, तो ये हम बैन वाला बनाएंगे, इसलिए इसका तीरा जो है मैंने साढ़े सात इंच रखा है और आर्म होल भी साढ़े सात इंच रखा है। अब यहाँ से हमने लगाना है बस्ट का चौथा प्लस दो इंच मार्जिन के लिए, ये चौथा प्लस दो इंच मार्जिन के लिए। अब यहाँ से डेढ़ इंच पे एक निशान लगाएंगे, ये देखिए यहाँ से डेढ़ इंच पे, और ये साढ़े सात है, सो साढ़े सात का हमने हाफ करना है, जितना भी आएगा पौने चार इंच आएगा। तो पौने चार इंच पे ये देखिए हाफ करके हमने निशान लगाना है। आप देखिए इस तरह से गुलाई को हमने यहाँ तक लेकर जाना है और फ्रंट वाली गुलाई के लिए एक इंच हमने बैक करना है, तिरछा कर करके मिला लेंगे। ये देखिए, और यहाँ से हम रखेंगे एक इंच। अब देखिए, यहाँ से ना हमने एक इंच पे निशान लगाना है और यहाँ से हमने फ्रंट वाली गोलाई लगानी है। ये देखिए, ये प्रॉपर तरीका है, कभी भी आपके आर्म होल में खिंचाव नहीं आएगा। तो कमर लाइन जो है मैंने फोर्टीन पे लगाई है और यहाँ पे हम लगाएँगे बस्ट लाइन जो कि तीन इंच पे लगाई है। इसके नीचे हम हिप लाइन लगाएँगे तो हिप लाइन जो है मैं साढ़े चौदह इंच पे लगाऊँगी। आप देखिए कमर का चौथा प्लस दो इंच जो है हमने मार्जिन के लिए रखना है। सेम इसी तरीके से हिप का चौथा प्लस दो इंच मार्जिन के लिए। अब यहाँ से हमने देखिए बस्ट लाइन तक बिल्कुल सीधा सा मिलाना है। फिर ये देखिए बस्ट लाइन से हमने कमर तक इस तरह से और फिर कमर से हिप लाइन तक इस तरीके से मिलाएँगे। जब हम सिलाई लगाएँगे ना तो बस्ट के पास यहाँ से हल्की सी गुलाई बनाकर लगाएँगे, क्योंकि लाइनिंग वाला फैब्रिक है ना और velvet fabric है। अभी हमें फोर्टी टू लंबाई चाहिए तो नीचे मैं बॉर्डर लगाऊँगी तो एक इंच ना एक्स्ट्रा रख लूँगी मार्जिन के लिए। बाकी इसको फोल्ड नहीं करना है क्योंकि हमने नीचे ना बॉर्डर लगाना है। अब इसका घेरा जो है ना मैं ए शेप में बनाने वाली हूँ। तो देखिए ए शेप में अगर हम बनाएँगे तो बाजू के लिए कपड़ा नहीं बचेगा। तो मैं आगे आपको दिखाऊँगी कि किस तरह से मैंने बाजू को पूरा किया और ए शेप भी हमारी इसमें कुर्ती बहुत अच्छी बन गई। स्लिट वाली बनाएँगे लेकिन हम घेरा इसका ज़्यादा रखेंगे ए शेप में, जो कि आजकल ना काफ़ी ट्रेंड में है ए शेप कुर्ती जो है और गुड्डी सलवार और ए शेप कुर्ती काफ़ी ट्रेंड में है आजकल। तो ये मैं वो ही बनाने वाली हूँ। अब देखिए हाँ आधा इंच हमने तीरा डाउन करना है, जितने गले की चौड़ाई रखनी है वहाँ से आधा इंच नीचे को तीरा डाउन करना है। तो देखिए अभी कटिंग कर लेते हैं। अभी आप, आपको बताऊँगी कि कौन सी सुई का मैंने इस पर यूज़ किया है, कितने नंबर की सुई का मैंने यूज़ किया है और बाजू के लिए कपड़ा नहीं बचा था तो उसका वीडियो जो है ना मैं दूसरे चैनल पे डालूँगी क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया था तो फिर आपको भी दिक्कत हो जाएगी और इतना ज़्यादा वीडियो देख के आप भी बोर हो जाएँगे। तो बाजू का जो है वीडियो दूसरे चैनल पे आएगा, लेकिन कुर्ती की पूरी कटिंग और stitching का वीडियो मैं इसी चैनल पे डालूँगी। अब देखिए जो बॉर्डर इस पर लगा है ना, ये मैं बाजू पे लगाऊँगी और एक घेरे में। तो ये बाजू वाला जो है, ये देखिए कच्ची सिलाई लगी होती है ना इसमें तो इसको हम निकाल के साइड कर लेते हैं। अब हम दूसरा पल्ला कट करेंगे बैक वाला। तो बैक वाला पल्ला जो है हमने ये देखिए फोल्ड करके रख लेती हूँ मैं, जितना हमें घेरा इसका पूरा चाहिए ना तो हमें पूरा फोल्ड कर लेना है। अगर स्ट्रेट कुर्ती बनाएँगे तो साइड से हमारी बाजू निकल जाएगी, लेकिन इसमें से हमने पूरे का पूरा इसका घेरा रखा है, थोड़ा सा ज़्यादा घेरा रखेंगे ना। अब दूसरा पीस उठाएँगे जो हमने बनाया था और बैक वाला जो कुर्ती का जो पीस है वो हम आधा इंच या एक आधा या पौना इंच बढ़ा के रखेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने थोड़ा बैक वाला पीस जो है लंबा रखा है।
अब कटिंग कर लेते हैं, ये देखिए इस तरीके से। तो पहले हमने फ्रंट वाला पीस कट कर लिया, बाद में हमने पीछे वाला जो बैक वाला पीस था उसको कट कर लिया। ये देखिए, ये हो गई हमारी कुर्ती की आगे और पीछे वाले पीस की कटिंग। तो ये हम अस्तर वाला बनाएँगे, अस्तर भी लगाएँगे इसको। तो देखिए अभी आपको दिखाती हूँ बाजू के लिए कपड़ा जो है साइड से इस तरीके से बचा है, दोनों साइड से। दोनों जो पल्ले थे ना, आगे वाला और पीछे वाला, इस तरीके से हमारा ये कपड़ा बचा है। अब देखिए हम किस तरीके से बाजू को बनाएँगे। तो ये जो बीच में जोड़ आएगा ना, यहाँ पे मैं आपको एक इतना अच्छा सा डिज़ाइन बताने वाली हूँ जो कि बिल्कुल यूनिक है और इस पे ना सारा डोरी वर्क हो रखा है। जो बारीक सी तिल्ले वाली डोरी होती है ना, उसी डोरी के साथ ही इस पे मैं डिज़ाइनिंग करने वाली हूँ और वो डिज़ाइनिंग भी बहुत ही आसान तरीके से मैं बनाऊँगी, बहुत ईजी, जो कि आप बहुत ही ईजीली इसको बना सकते हैं। तो जितनी भी आपको लंबाई चाहिए उसमें डेढ़ इंच प्लस करके बाजू को कट कर लीजिए। ये ओपन वाली साइड बीच में आएगी जहाँ पे कि हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। तो बराबर करके रख लेती हूँ और बाजू की कटिंग कर लेती हूँ। तो यहाँ से मैंने नाइन इंच रखा है, ये देखिए साढ़े तीन इंच डाउन करके बाजू की शेप दे लेंगे। ये देखिए ये हो गई हमारी बाजू की कटिंग। अब हम अस्तर कट कर लेंगे। बाजू पे मैं लाइनिंग नहीं लगाऊंगी। ये देखिए छोटे छोटे से पीस बचे हैं, इनको मैं अलग कर लेती हूँ। अब लाइनिंग की कटिंग कर लेते हैं। तो लाइनिंग को मैंने धो के प्रेस कर लिया है, प्रेस करके रखा था। लाइनिंग को हमेशा आपने वॉश करके ही लगाना है। तो जो हमने कुर्ती की कटिंग की थी, और ये देखिए इसको रखेंगे लाइनिंग के ऊपर और कट कर लेंगे। लाइनिंग आप हल्का सा लूज़ करके भी लगा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है ये लाइनिंग आप पूरा खींच के लगाओगे। लाइनिंग को हमेशा थोड़ा सा ना, मैं तो हमेशा थोड़ा सा लूज़ करके ही लगाती हूँ अगर कॉटन की लाइनिंग है। अगर टाफ्टा वगैरह यूज़ करती हूँ तो वो तो पूरा पूरा लगाती हूँ, लेकिन जब भी कॉटन की लाइनिंग लगाती हूँ ना, हल्का सा मैं उसको लूज़ रखती हूँ। चाहे मैंने उसको वॉश कर लिया है फिर भी मैं उसको हल्का सा लूज़ रख के ही स्टिच करती हूँ। तो चलिए stitching शुरू करते हैं। फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा लेकिन आपके बहुत काम आएगा, ध्यान से देख लीजिएगा पूरा, मैं आपको प्रॉपर तरीके से बताऊंगी। तो फ्रंट वाली कटिंग हमने कर ली है। अब देखिए मैं ना लाइनिंग हमने गले पे कैसे जोड़नी है तो मैं आपको बताने वाली हूँ। इसमें हमें कोई भी हेमिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से आपने लाइनिंग को रखना है। देखिए कुर्ती को सीधा करके रखना है और ऊपर से हम लाइनिंग को रखेंगे। तो ना आपने क्या करना है, अगर आप बिगनर हो, सीख रहे हो, तो बीच में आप थोड़ी थोड़ी इस साइड पे पिन्स वगैरह लगा लीजिए इस तरीके से। अगर आप पिन वगैरह लगा लेंगे ना तो आपका कपड़ा एकदम से सेट रहेगा, हिलेगा नहीं इधर उधर को। ये देखो अच्छे से बराबर करके रखिएगा पूरा सेंटर निकाल के।
अब जो जो इस पर, इस पे जो कढ़ाई हो रखी है, गले पे जो वर्क है ना, उसके साथ साथ ही हमने पूरा गुलाई में यहाँ पे सिलाई लगानी है। और फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर आप लाइनिंग को जोड़ोगे ना तो गले पे आपको कोई भी एक्स्ट्रा पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका बहुत ज़्यादा टाइम भी बचेगा। तो ये छोटे छोटे तरीके होते हैं जो कि काफ़ी यूज़फुल होते हैं, स्मार्ट तरीके होते हैं, जो हमारे काम को बहुत ही जल्दी हमारा काम भी निपट जाता है। बहुत कम टाइम में हम ज़्यादा काम जो है कर सकते हैं। अब हल्के हल्के से हमने यहाँ पे कट लगा लेने हैं। ये देखो पूरा गुलाई में हमने छोटे छोटे से कट लगा लेने हैं यहाँ पे। और इस बात का ध्यान रखना कि सिलाई हमारी कटनी नहीं चाहिए। तो पिन को उतार लेंगे। आप देखिए इस तरह से कपड़े को रखते हुए ना ऊपर से पहले एक टॉप स्टिच लगाएँगे यहाँ पे। मार्जिन को दूसरी साइड को रखना है, बाहर वाली साइड को। ये देखिए आप देख सकते हैं, आपको वीडियो में दिख रहा होगा, अच्छे से देख लीजिए। इस तरह से पूरी पहले आपने गुलाई में एक सिलाई लगा लेनी है। ये देखो, ठीक है। I hope कि आपको ये तरीका मेरा काफ़ी अच्छा लगेगा। अब देखिए इस तरह से पूरा अच्छे से बराबर करके रखते हुए ना, आप चाहो तो ये देखिए इस तरह से पिन लगाकर पहले सेट कर लीजिए। अब यहाँ पे हमने ऊपर से एक टॉप स्टिच लगाना है ताकि हमारा ये लाइनिंग वाला जो कपड़ा है ना, ये बाहर को ना निकले, उठा उठा ना रहे। इसलिए हमने यहाँ पे बिल्कुल फिनिशिंग के साथ जो है टॉप स्टिच लगाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आपने सिलाई लगानी है। और इसमें जो वर्क हो रखा है ना, ये वेलवेट का पूरा, इस पे डोरी, जो बारीक सी डोरी होती है ना तिल्ले वाली, एक तो तिल्ला होता है लेकिन ये तिल्ला नहीं है, डोरी वर्क है इस पे पूरा। अब हमने लाइनिंग को अटैच करना है, तो लाइनिंग को अटैच करते वक्त आपने क्या करना है, टांका जो है बड़ा कर लेना है, जिसके साथ आपका काम जल्दी हो जाएगा। अगर आप सुई धागे से टांके लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादातर इस तरह से बड़ा टांका करके हमेशा जो लाइनिंग को अटैच करती हूँ। तो अगर आपको सुई धागे से इजी लगता है तो सुई धागे से भी आप लाइनिंग को टांके लगा सकते हैं। अब पूरा लाइनिंग को मैं पहले अटैच कर लेती हूँ। ये देखिए, इसमें ना कोई झोल वगैरह नहीं आना चाहिए, बहुत ही अच्छे तरीके से आप आपको इसको स्टिच करना है। और हाँ, आपको बता दूँ कि इस पे जो मैंने नीडल का यूज़ किया है, सिक्सटीन नंबर की सुई का ही यूज़ किया है। इस पे सोलह नंबर की सुई बहुत ही ईजीली चल जाती है क्योंकि हमने लाइनिंग लगाई है। और ये वाला जो वेलवेट का फैब्रिक होता है ना, इसमें सोलह नंबर की सुई बहुत ईजीली चल जाती है। जो स्ट्रेचेबल होता है ना, उसमें हमें दिक्कत होती है, लेकिन ये स्ट्रेचेबल वाला फैब्रिक नहीं है।
तो देखिए एक्स्ट्रा जो आपको दिख रहा है ना ये इसको हम कट कर लेंगे। तो ये हमारा अगला पीस जो है, फ्रंट वाला पीस जो है रेडी हो गया है। अभी देखिए ऊपर से थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा ना थोड़ा प्लेन, लेकिन अगर हम पूरा पूरा कट करते तो इसका गला छोटा हो जाता था और फिर अगर छोटा गला हो जाए तो बैक को जाएगा, फिर पीछे पीछे को जाता है। अब हम तीरा अटैच कर लेंगे और ध्यान रखिए ये हम जो कुर्ती बनाने वाले हैं हाफ वैन इसको लगाने वाले हैं। तो आगे आपको दिखाऊंगी कि हाफ वैन बहुत ही एक प्रॉपर तरीके से बताऊंगी। हाफ बैंड लगाने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन आज वाला जो ये तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ये तरीका सबसे आसान है और ये वेलवेट पे काफ़ी अच्छा रहता है। तो देखिए मैं ना इस पे प्लेट डालना भूल गई थी, तो कमर लाइन पे निशान लगा के ऊपर से ये देखिए चार इंच नीचे और चार इंच ऊपर, तो इस तरीके से मैंने प्लेट्स का निशान लगाया। तो क्या हुआ था ना, मैं पहले भूल गई थी, प्लीट्स तो मैं हमेशा सूट में डालती हूँ। ये मेरे किसी कस्टमर का सूट है तो प्लीट्स उनको काफ़ी पसंद है बैक पे प्लेट्स डालना, तो हमेशा मैं बैक में प्लेट्स डालती हूँ, लेकिन मैं पहले भूल गई थी। तो अभी देखिए इस तरह से निशान मैंने लगा लिया है। अब इस तरह से पकड़ के हम बैक साइड पे प्लेट्स डालेंगे। प्लीट्स के डाल साथ क्या होता है ना, कमर की फिटिंग जो है बहुत ही बढ़िया आती है, बहुत प्रॉपर तरीके से आ जाती है। तो सिर्फ मैं बैक पे ही प्लीट्स डालती हूँ, फ्रंट में नहीं डालती। तो देखिए प्लीट्स मैंने डाल ली हैं। अब हम फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। जितना भी आपका नाप है उस हिसाब से नाप लगा लीजिए और फिटिंग की सिलाई लगा लीजिए। तो फिटिंग सिलाई जो है मैंने लगा ली है। अब साइड से हमने स्लिट से ये देखिए कच्चा कर लेना है। ये देखो इस तरह से बराबर करके बड़ा टांका रख के आपने यहाँ पे कच्चा कर लेना, क्योंकि इस पे हम हेमिंग करने वाले हैं, तुरपाई करेंगे। तो पहले बड़ा टांका करके हम चाक जो है इसके स्लिट जो हैं उनको फोल्ड कर लेते हैं। तो देखिए इसमें कोई झोल ना आए, बिल्कुल धीरे धीरे प्रॉपर तरीके से आपने अच्छे तरीके से फोल्ड करना है, क्योंकि वेलवेट जो फैब्रिक होता है ना, कई बार इसमें झोल आ जाता है जो कि देखने में अच्छा नहीं लगता। ये देखिए अब यहाँ से भी तो दोनों साइड से मैं स्लिट को पहले फोल्ड कर लेती हूँ। तो देखिए स्लिट वाली साइड से मैंने फोल्ड कर लिया है। अब नीचे घेरे वाली साइड पे ना, फ्रंट वाली साइड पे मैं ये बॉर्डर अटैच करूँगी। तो बॉर्डर लगाने का तरीका भी आपको बताऊंगी। ये देखो इस तरी-, इस तरीके से मैं यहाँ पे बॉर्डर लगा लूँगी। तो बॉर्डर लगाने का तरीका देखिए मैं आपको बताऊंगी, जो कि काफ़ी इजी है, बहुत ही फिनिशिंग के साथ आएगा। तो देखिए इस तरह से ना हमने थोड़ा सा बढ़ा के रखना है इस साइड को और बॉर्डर को सीधा रखना है, ये देखिए। और बिल्कुल किनारे पे जहाँ पे ये पाइपिंग है ना, बिल्कुल किनारे किनारे पे हमने सिलाई लगानी है।
इस तरीके से हमने बॉर्डर को अटैच करना है। आप देखिए सीधी वाली साइड को हम इसको टर्न करेंगे। ये देखो, इस तरीके से यहाँ से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे ना बाद में मैं सुई धागे से टांका लगा लूँगी। यहाँ से थोड़ा सा मोटा हो रहा था ना तो ये एक्स्ट्रा फैब्रिक यहाँ से मैंने थोड़ा सा कट कर लिया। आप देखिए इस तरह से फोल्ड करके और ऊपर से हमने बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगा देनी है। और यहाँ से बाद में मैं टांके लगा लूँगी। ये जो साइड से ओपन रह गया ना, यहाँ पे सुई धागे से टांका लगा दूँगी। तो इस तरीके से हमने बॉर्डर लगाना है। इस तरीके से अगर आप बॉर्डर लगाओगे ना, बहुत ही फिनिशिंग के साथ आएगा। और बैक साइड पे हम बॉर्डर नहीं लगाएँगे, सिर्फ़ फ्रंट पे ही है इसका बॉर्डर। फ्रंट फ्रंट पे मैंने बॉर्डर लगा लिया और जो बचा था उसको हम बाजू पे लगाएँगे। तो फ्रेंड्स देखिए, घेरा भी हमने फोल्ड कर लिया है और ये बॉर्डर आ गया हमारा नीचे से बहुत ही फिनिशिंग के साथ। यहाँ से जो ओपन है ना, यहाँ से मैं बाद में सुई धागे से टांके लगा लूँगी। ये देखो, इस तरह से ना फिनिशिंग के साथ जो है बॉर्डर जो है हमारा आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, बाजू की जो है डिज़ाइनिंग आप मेरे दूसरे चैनल पे देख लीजिएगा। बाजू को मैंने अटैच कर लिया है, ये देखो इस तरह से मैंने बाजू पे डिज़ाइन बनाया है और ये इसका फाइनल लुक आया है। अभी ना यहाँ पे मैं देख रही थी कि इसमें गोल्डन कलर के मोती लगा दूँ, तो अभी देखती हूँ मोती भी लगा सकती हूँ। अभी सोच रही थी कि लगाऊँ या नहीं, अब देख लूँगी अगर मोती अच्छे लगे। अब मैं आपको बैन लगाने का तरीका बताऊँगी। तो इस पर हम हाफ बैन लगाने वाले हैं। पहले कुर्ती को उल्टा कर लेती हूँ। अब देखिए, पहले हमने कुर्ती के यहाँ से गले की कटिंग नहीं की थी ना, तो देखिए हमने क्या करना है, पूरा बराबर करके रखना है इस तरीके से। देख लीजिए ध्यान से। अब हमने पूरा बराबर करके रखते हुए नीचे को हमने डेढ़ इंच पे निशान लगाना है और ये देखो इस तरह से हल्की सी शेप देते हुए ना यहाँ से हमने कट कर लेना है। तो यहाँ तक कट करेंगे, ये देखो यहाँ से थोड़ा सा छोड़ देंगे और बीच में एक कट लगा लेंगे, सेंटर निकाल लेंगे। ये देखो यहाँ से हल्का सा डाउन करके ना, इससे आपके तीरे में बिल्कुल भी खिंचाव नहीं आएगा। कभी भी आप बैन वाला गला बनाओगे, हाफ बैन या फुल बैन, तो बैक से आपने ज़रूर ज़रूर कट करना है। तो देखिए अब हम बैन के लिए हमें 14 इंच का मैं बैन लगाने वाली हूँ। तो मैंने देखिए यहाँ पे फ्यूजिक पेपर जो है चिपका लिया है, जो पेस्टिंग पेपर होता है वो मैंने चिपका लिया है एक साइड पे। तो आज जो मैं आपको बैन बताने वाली हूँ ना, साढ़े सात इंच पे मैंने निशान लगाया है। ये ना बहुत ही आसान तरीका है, सबसे आसान तरीका है ये। तो एक इंच का मैं बैन कट करूँगी यहाँ से गुलाई लगाते हुए, ये देखिए इस तरह से, और इसकी कटिंग कर लेंगे।
और भी मैं बहुत सारे तरीके से बैन लगाती हूँ, लेकिन कपड़े कपड़े के हिसाब से, जैसे अब ये वेलवेट का कपड़ा है तो ये तरीका सबसे आसान है। तो बैन की कटिंग मैंने कर ली है। अब एक पीस हमने और लेना है, ये देखिए नीचे, और इसके बिल्कुल किनारे किनारे पे हमने सिलाई लगाते हुए नीचे वाले कपड़े को इसके साथ अटैच कर लेना है। गुलाई जो है बैन की यहाँ से एकदम से प्रॉपर तरीके से आनी चाहिए। थोड़ा थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए हमने पूरा स्टिच कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक जो आपको दिख रहा है ना, इसको हम कट कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए बाकी एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। यहाँ पे हल्के हल्के से कट लगा लेंगे। अब इसको सीधा करके मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से हम ये बैंड बनाने वाले हैं। यहाँ से देखिए अच्छे से सेट करते हुए ना सिलाई को, यहाँ पे आपने पिन लगा लेनी है। ये देखो ऊपर ऊपर वाली साइड पे पिन लगा लीजिए, जिसके साथ कि ये velvet fabric है ना तो थोड़ा उठा उठा सा रहेगा। तो इस तरीके से आप पिन लगा के इसको सेट कर लीजिए। तो देखिए अब हमने क्या करना है, ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा था ना, इसको हमने फोल्ड कर लेना है। ये देखिए, तो ये वाला तरीका मुझे नहीं लगता आपको किसी ने बताया होगा, ये तरीका बहुत ही आसान होता है। तो वेलवेट पे मैं इस तरीके से ही बैंड लगाती हूँ, आप कॉटन पे भी इस तरीके से लगा सकते हैं, और भी तरीके होते हैं, लेकिन ये तरीका भी काफ़ी आसान होता है। आप देखिए जो हमने बैंड रेडी किया है, इसको अभी हम सेंटर निकालेंगे और बैक से भी हमने सेंटर निकाला हुआ है ना कुर्ती का। आप देखिए किस तरीके से लगाएंगे इसको, यहाँ से फोल्ड करके रखेंगे इस तरीके से और सेंटर के साथ सेंटर को मिलाते हुए पूरा हमने इसको बैंड को अटैच करना है। बिल्कुल फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाते हुए अपने बैंड को अटैच कर देना है। ये देखिए यहाँ से अच्छे से सेट करते जाइए और बैंड को हमने इसी तरीके से अटैच करना है। तो हमने ना सेंटर से शुरू किया था, तो आधी सिलाई हम फिर बाद में लगाएंगे। ये देखो यहाँ तक, और यहाँ से पक्का करते हुए ये देखो सिलाई को निकालेंगे। ये देखो इस तरह से आएगा ये, ठीक है। तो जो ये नीचे वाला कपड़ा है ना, इस पे बाद में हम तुरपाई करेंगे।
तो अगर आपको इस तरीके से इजी लगे ना बैंड लगाना तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। ये काफ़ी आसान लगता है मुझे तो ये तरीका बहुत अच्छा लगता है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना आप और क्या सीखना चाहते हैं। और फ्रेंड्स, अगला वीडियो भी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि पूरे सूट का लुक मैं आपको दिखाऊँगी कैसा इसका दुपट्टा है और जो सलवार मैं इसकी कैसी बनाने वाली हूँ। तो पूरे सूट का फाइनल लुक ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर आप और भी कुछ सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो देखिए, यहाँ से ना सिलाई धागा ख़त्म हो गया था तो फिर यहाँ से फिर से मैंने सिलाई लगाई, ये देखो। ये देखिए तो अभी मैं दिखाती हूँ आपको इसका फाइनल लुक जो है किस तरह का आया है। और ये जो हमने बैन लगाया है, इसका जो अंदर वाली ये पट्टी है ना, यहाँ पे हमने, मैं दिखा देती हूँ आपको किस तरीके से आपने ये देखिए इस तरह से तुरपाई कर लेनी है। तो पूरा गुलाई में इस तरह से तुरपाई कर लेंगे और बहुत ही बढ़िया फिनिशिंग के साथ हमारा बैन जो है ये लग जाएगा। तो कुर्ती जो है हमारी रेडी हो गई है, फाइनल लुक मैं आपको दिखा देती हूँ। अभी इसमें हेमिंग होने वाली है तो तुरपाई मैं इसको बाद में करूँगी, इसकी सलवार भी स्टिच करूँगी, तो सलवार का वीडियो भी जल्दी ही आएगा। कल वाले वीडियो में मैं आपको सलवार का cutting stitching भी बता दूंगी, सलवार भी मैं थोड़ी सी डिज़ाइनिंग वाली बनाऊंगी, तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा। कल वाला वीडियो जब आएगा ना, सलवार का वीडियो भी ज़रूर आपने देखना है, तभी आपको पता चलेगा कि फाइनल लुक इसका पूरे सूट का कैसा आया है, ताकि आप भी अपना सूट जो है इस तरीके से बना सको। अगर आपका भी बाजू का कपड़ा कम है तो इस तरीके से आप बाजू पे design कर सकते हैं, जो कि देखिए इसके साथ ना एकदम से मैच हो गया। ऐसा design हमने नहीं बनाना है जो कि सूट के साथ हमारा बिल्कुल भी मैच ना करे। तो ये सूट के साथ एकदम से मैच करके ही मैंने ये बाजू का design बनाया है, क्योंकि इस पे भी मैंने डोरी ही लगाई है। तो इसका लिंक मैं आपको दे दूंगी। अभी मैंने दूसरे चैनल पे डाला नहीं है, लेकिन जब डालूंगी आप ज़रूर देखिएगा। दूसरे चैनल पे इसका वीडियो जो है आपको आज ही मिल जाएगा, आज शाम तक इसका वीडियो आपको दूसरे चैनल पे मिल जाएगा। तो ये है इसका फाइनल लुक, ये देखिए। और बाजू मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए ये घेरा है इसका और इस तरीके से आया है। तो बाजू डाल के मैं दिखा देती हूँ। अभी ये मेरा सूट नहीं है, नहीं तो मैं आपको डाल के दिखा सकती थी। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।